Study Himachal की एक और सीरीज़ में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बात करेंगे Himachal Pradesh state cooperative bank junior clerk की वैकेंसी के बारे में, जहां पे 232 वैकेंसी जारी हुई है। आज हम बात करेंगे 60 डे स्ट्रेटजी पे बात करेंगे कि किस तरह से इस एग्ज़ाम को क्रैक किया जाए सिर्फ 60 दिनों के बीच में। देखिए, इस एग्ज़ाम की एक अच्छी बात है कि इस एग्ज़ाम को आईबीपीएस कंडक्ट करा रहा है और ये एग्ज़ाम ऑनलाइन रहने वाला है। आईबीपीएस की एक बात है कि इसमें जो पैटर्न रहता है एक लिमिटेड रिसोर्सेज से रहता है। हमें पता रहता है कि किस सेक्शन से कितने, किस टॉपिक से क्वेश्चन आने हैं। फिर भी एस्पिरेंट इस एग्ज़ाम की कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाते हैं। कारण क्या रहता है, हम अपने आप को सेल्फ एनालिसिस नहीं करते हैं। हर एक सेक्शन का एक लिमिटेड टाइम रहता है, या तो हमसे क्वेश्चन छूट जाते हैं, पूरे क्वेश्चन नहीं हो पाते हैं, इसी कारण से हम इस कट ऑफ को क्लियर नहीं कर पाते हैं। चलो उसी पर हम स्ट्रेटजी पर बात करते हैं। देखिए, पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारे पास कौन-कौन से सेक्शन इसमें प्री में आने वाले हैं। एक तो आने वाला है न्यूमेरिकल एबिलिटी, जिसे मैथ बोलते हैं, क्वांट भी बोलते हैं, रीजनिंग आएगी और इंग्लिश आएगा। Thirty five, thirty five but English में 30 क्वेश्चन रहने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन, ईच क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा और, अ, 1/4 इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहती है। पर हर सेक्शन में 20 मिनट से ज़्यादा नहीं मिलेगा। हो सकता है आपको रीजनिंग आप 15 मिनट में कर लो और इंग्लिश को आपको ज़्यादा मिनट लगते हो या मैथमेटिक को ज़्यादा मिनट लगते हो, तो 5 मिनट इसमें या इसमें एक्स्ट्रा नहीं ले सकते। हर एक सेक्शन का आपको 20-20 मिनट मिलेगा। यही कारण है जब तक हम ऑनलाइन टेस्ट नहीं लगाएंगे तब तक हम जो 20 मिनट में हर एक सेक्शन को क्लियर नहीं कर पाएंगे। हमसे क्वेश्चन छूटने ही छूटने हैं। देखिए, ऑनलाइन टेस्ट ज़रूर लगाने हैं। देखिए, उसी पर हम एक स्ट्रैटेजी लेके आए हैं। देखिए, पहले वीक में हमें क्या पढ़ना है। देखिए, पहले वीक में हमें मंडे से स्टार्ट करना है। मंडे मतलब कि 18 मार्च से 2024 से स्टार्ट है। देखिए, पहला रहेगा न्यूमेरिकल एबिलिटी आपको पढ़नी है, जिसमें नंबर सिस्टम आपको देखिए टाइमिंग सुबह पढ़ना है, शाम को पढ़ना है, ये या सेक्शन को किस तरह से डिवाइड करना वो आप पे है। मैं आपको एक स्ट्रेटजी बता रहा हूँ। पहले आपको न्यूमेरिकल एबिलिटी पढ़नी है, 2 आवर हर एक सब्जेक्ट को देना है। मंडे को अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ भी करनी है और टेंसेस भी करने हैं। नंबर सिस्टम में रॉन्ग नंबर सीरीज़ भी साथ में ही करनी है। ट्यूसडे को भी सेम पढ़ना है, टू टू our हर एक सब्जेक्ट को देना है, न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग और इंग्लिश को। फिर वेडनेसडे को भी सेम यही पढ़ना है, न्यूमेरिकल सिस्टम, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ और टेंसेस।
सभी सब्जेक्ट को दो आवर देने हैं। फिर क्या है, थर्सडे को, वीरवार को हमें सिंप्लीफिकेशन एंड अप्रोक्सीमेशन पढ़नी है और साथ में कोडिंग डिकोडिंग भी ज़रूर करनी है। देखिए कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन बनते हैं और साथ में नाउन पढ़नी है, हर एक सेक्शन को दो आवर। फ्राइडे को भी सेम वही करना है। फिर सैटरडे की बात करें, देखिए सैटरडे को हमें पढ़ना पड़ेगा, रिवीजन करनी है जितना भी हमने पढ़ा, जैसे हमने नंबर सिस्टम पढ़े, सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन पढ़ा, इंग्लिश में अल्फ़ाबेटिकल सीरीज, कोडिंग डिकोडिंग पढ़ा, इंग्लिश में हमने टेंस एंड नाउन पढ़े, तो इन सभी के हमें सैटरडे को दोबारा से रिवीजन करनी है। फिर हमें ऑनलाइन टेस्ट लगाना पड़ेगा संडे को। देखिए ये नो फुल लेंथ नहीं लगाना है, हंड्रेड मार्क्स का नहीं लगाना है, इससे आपकी जो मोटिवेशन है वो कम हो सकती है। जैसे आप अभी शुरुआत में स्टडी कर रहे हैं, पहला आपका फर्स्ट अटैम्प्ट है इसका आईबीपीएस का, तो आपको अभी फुल लेंथ टेस्ट नहीं लगाना है। जितने सेक्शन पढ़े हैं इसकी आपको रिवीजन करनी है। आप गूगल पे सर्च करेंगे, आपको लिखना है जैसे number system, multiple choice question, या यूट्यूब पे भी लिख सकते हैं नंबर सिस्टम के एमसीक्यू सीरीज़, तो आपको ये ऑनलाइन टेस्ट मिल जाएंगे। कॉपी पे या नोटबुक पे आपको उसको खुद से सॉल्व करना है। सेम इनका ऑनलाइन टेस्ट लगाने हैं। फिर आपको क्या करना है, एनालिसिस करना है। एनालिसिस कैसे करना है, जैसे ऑनलाइन टेस्ट लगा रहे हो तो, तो रैंकिंग भी आपको पता लग जाएगी। जैसे आप किसी बुक्स से टेस्ट लगा रहे हो और सेल्फ एनालिसिस कर रहे हो, मतलब कि आपने जैसे मान के चलिए दस क्वेश्चन किए नंबर सिस्टम के, उसमें से आपके सात क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, तो आपको ये देखना है कि तीन क्वेश्चन क्यों गलत हुए। जो तीन क्वेश्चन गलत हुए हैं उसके ऊपर और ज़्यादा क्वेश्चन लगाने हैं। इससे आपको सेल्फ एनालिसिस का पता लगेगा। फिर वीक सेकंड में देखते हैं क्या करना है। देखिए वीक सेकंड में मंडे को आपको परसेंटेज पढ़ना होगा और सिलोलिज्म पढ़ना होगा, प्रोनाउन पढ़ने होंगे। इनको भी हर एक को या दो या तीन आवर जो भी सब्जेक्ट वाइज आप दे सकते हैं अपनी क्षमता के अनुसार। ट्यूसडे को भी सेम यही पढ़ना है आपको। वेडनेसडे को एवरेज करनी है और इनइक्वलिटी करनी है और साथ में वर्ब करनी है और दो आवर अभी सभी सब्जेक्ट को देना है। और थर्सडे को भी, वीरवार को भी सेम यही पढ़ना है। फ्राइडे को बात करें, फ्राइडे को हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़नी है, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ पढ़नी है और फ्राइडे को इंग्लिश में वर्ब वर्ब ही करनी है ग्रामर में और दो दो आवर सभी को देने हैं। सैटरडे की बात करें, सैटरडे को हमें जो भी हमने पढ़ा है उसकी रिवीजन करनी है दोबारा से, क्या क्या पढ़ा है, ठीक है। सिक्स आवर दे दिए टोटल ही, दो दो आवर में जितना भी पढ़ा जल्दी जल्दी टॉपिक को पढ़ा, देखा, क्वेश्चन सोल्व किए, ठीक है। सिक्स से आठ आवर अपनी क्षमता के अनुसार से आप बारह आवर दे रहे हो वो आप पे हैं। ये सभी के लिए जो वर्किंग में भी है वो भी इतना समय दे सकते हैं।
सिक्स नहीं तो फोर आवर तो वो दे ही सकते हैं, देना ही पड़ेगा। कंपटीशन है इसमें भी। संडे को ऑनलाइन टेस्ट लगाने हैं। फिर से बता दूं, ऑनलाइन टेस्ट नहीं लगा पा रहे हो तो आप क्या करिए, यूट्यूब पे सर्च कीजिए, जैसे परसेंटेज के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, प्रोनाउन के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, वो लगाने आपको देखना है। जैसे कहीं पे बीस क्वेश्चन करवाए हुए हैं, उसमें से आप कितने क्वेश्चन ठीक कर रहे हैं। जैसे बीस में से दस क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं तो दस क्यों गलत हो रहे हैं। क्या आपको, जैसे आपके वर्ब पे क्वेश्चन लगा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए क्यों गलत हो रहे हैं वो, ठीक है। तो उसी तरह से सेल्फ एनालिसिस खुद से ही करना है। ऑनलाइन टेस्ट लगा रहे हो तो, तो वहाँ पे रैंकिंग का आपको पता लग जाएगा। अगला देखते हैं तीसरे वीक में क्या करना है। देखिए तीसरे वीक में करना है रेशियो एंड प्रोपोर्शन, सिलोगिज्म और एडवर्ब पढ़नी है। दो तो तीन आवर जितने भी दे सकते हो। सेम वही ट्यूसडे को भी सेम वही करना है। वेडनेसडे को एलिगेशन एंड मिक्सचर करना है और इनइक्वलिटी करनी है। इंग्लिश में एडवर्ब करनी है, अभी एडवर्ब भी चलेगी। फिर वीरवार को आपको एलिगेशन एंड मिक्सचर करना है, पज़ल साथ में करनी है। देखिए पज़ल भी बड़े डिफरेंट टाइप की होती है कि हमारे पास टू पैरेलल साइड दिया हुआ है, आमने सामने बैठे हुए हैं, रेक्टेंगल में बैठे हुए हैं, सर्कल में बैठे हुए हैं, ब्लड रिलेशन पर भी पज़ल आ जाती है, डिफरेंट डिफरेंट होती है। तो आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हो, आपको मिल जाएगी। एडजेक्टिव पढ़ने हैं साथ में। फ्राइडे को पार्टनरशिप पढ़नी है, पज़ल करनी है साथ में और एडजेक्टिव पढ़ने हैं। फिर क्या है, रिवीजन करनी है इन सभी की दोबारा से, ठीक है। कुछ क्वेश्चन करने हैं, पाँच पाँच क्वेश्चन हर एक टॉपिक से कर लेने, रिवीजन की करी। फिर उसके बाद ऑनलाइन टेस्ट लगेगा सैटरडे को, सैटरडे को ऑनलाइन टेस्ट लगेगा। और साथ में अब क्या करना है आपको थर्ड वीक में फुल लेंथ टेस्ट भी लगाना है। अब आपको ये तो रिवीजन कर ली, आपके लगभग फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया मान लो, थर्ड वीक तक इतना हो गया होगा, तो ऑनलाइन टेस्ट फुल लेंथ भी साथ में लगाना है। फुल लेंथ के साथ साथ आपको इनके जो सेक्शन टेस्ट है जैसे रेशियो एंड प्रोपोर्शन अलग अलग इनके भी टेस्ट लगाने हैं और एक संडे को ऑनलाइन टेस्ट भी फुल लगाना है वन आवर का। फिर सेल्फ एनालिसिस करना है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए फोर्थ वीक में क्या करना है, फोर्थ वीक में मंडे को पार्टनरशिप पढ़नी है, पजल और प्रेपोजिशन पढ़नी है। हर एक सब्जेक्ट को दो से तीन आवर आप दे सकते हैं। टाइम एंड वर्क करना है, मिक्स पजल करनी है और प्रेपोजिशन दोबारा पढ़नी है। वेडनेसडे को profit and loss mix puzzle preposition करनी है। थर्सडे को टाइम एंड डिस्टेंस करना है, मिक्स पजल और आर्टिकल करने हैं। फ्राइडे को भी टाइम एंड डिस्टेंस करना है और साथ में ब्लड रिलेशन करनी है और आर्टिकल पढ़ने हैं।
सभी सेक्शन को आप या दो दो आवर दे सकते हैं। फिर संडे को फिर से आपको फुल लेंथ टेस्ट ज़रूर लगाना है। फुल लेंथ हंड्रेड मार्क्स का आपको टेस्ट लगाना पड़ेगा। फोर्थ वीक में भी ऑनलाइन टेस्ट सभी के देने हैं, जैसे पार्टनरशिप का अलग अलग दे लिया या यूट्यूब पे या कोई बुक है आपके वहाँ पे क्वेश्चन दिए हुए हैं वो लगाने हैं, ठीक है, हर एक सेक्शन के। फिर आपको सेल्फ एनालिसिस खुद से ही करना पड़ेगा। फिर फिफ्थ वीक देखते हैं। देखिए जो फिफ्थ वीक है बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से हर एक टॉपिक से एक एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है। देखिए मंडे को आपको टाइम एंड वर्क डायरेक्शन करनी है, एरर डिटेक्शन आपको देखने हैं, सभी को तीन, दो से तीन आवर सिंपल इंटरेस्ट करना है, डायरेक्शन करनी है ट्यूसडे को और सेम वही, और वेडनेसडे को सिंपल इंटरेस्ट पजल फिर से करनी है। देखिए पजल मैंने बता दी, parallel side, rectangle side, circle, circle puzzle बड़ी सारी होती है, ठीक है, ब्लड रिलेशन पे भी बनती है। एरर डिटेक्शन करना है और दो तो टू से तीन आवर आपको टाइम देना है। थर्सडे को प्रॉफिट एंड लॉस करनी है, पजल रीअरेंजमेंट टेस्ट देने हैं, टू टू थ्री आवर सभी को देने हैं। फ्राइडे को कंपाउंड इंटरेस्ट आपको पढ़ना और सेम वही पढ़ना है। सैटरडे को फिर से रिवीजन इन सभी की जो भी पढ़ा है रिवाइज करो, दो तीन आवर लगा के सभी को रिवाइज करो। इसमें भी ऑनलाइन फुल लेंथ टेस्ट ज़रूर होना चाहिए, हंड्रेड मार्क्स का, वो ज़रूर लगाना है, पता लगेगा कितने नंबर आपके आ रहे हैं। फिफ्थ वीक अब चल पड़ा है, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट और हर एक सेक्शन के भी लगाने हैं, जैसे टाइम एंड वर्क, डायरेक्शन का एरर डिटेक्शन, बुक है तो वहाँ से क्वेश्चन कीजिए। सेल्फ एनालिसिस ज़रूर करना है कि कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, क्यों गलत हो रहे हैं, कौन सा टॉपिक छूटा है, वो इंपॉर्टेंट है। अब सिक्स्थ वीक देखते हैं। देखिए सिक्स्थ वीक बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि डी आई से पाँच से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दस क्वेश्चन मान के चलिए, ठीक है। सिलोगिज्म भी दोबारा पढ़ना है क्योंकि ये बहुत ही वाइड चैप्टर और यहाँ से गलत होते हैं। पैराग्राफ आपको करने शुरू कर देने हैं अब, ठीक है, पैराग्राफ टेस्ट। फिर क्या है, ट्यूसडे को भी सेम वही करना है, वेडनेसडे को भी डी आई करनी है और पजल साथ में करनी है, पैराग्राफ आपको करना पड़ेगा। थर्सडे को भी सेम वही पढ़ना है। फ्राइडे को प्रोबेबिलिटी करनी है, कोडिंग डिकोडिंग दोबारा से करनी है, ठीक है, और वही क्वेश्चन आपको करने हैं। मिसलिनियस क्वेश्चन भी कोडिंग डिकोडिंग के साथ कर सकते हैं, जैसे आपसे पूछा जाता है, बड़े सारे क्वेश्चन आप चेक कर लेना कोडिंग डिकोडिंग पर ही। सैटरडे को रिवीजन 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 करनी है और total six to eight hour आपको देने हैं। संडे को ऑनलाइन टेस्ट आपको लगाना फुल लेंथ, और जो चैप्टर वाइज है उसके भी ऑनलाइन टेस्ट आपको लगाने और सेल्फ एनालिसिस करना पड़ेगा। देखिए सेवन्थ और एट वीक में आपको क्या करना है, सेल्फ, अब क्या करना है आपको सेल्फ एनालिसिस करना आना चाहिए। देखिए सेल्फ एनालिसिस का मतलब है, मैंने बताया जैसे हंड्रेड मार्क्स का आपने टेस्ट दिया, उसमें से कितने नंबर आए, मान के चलिए सिक्सटी नंबर आए, तो फोर्टी नंबर क्यों कटे, मान के चलिए, चलो मान के चलिए हंड्रेड टू हंड्रेड नहीं आते, नाइन्टी आते हैं। देखिए नंबर पे आपको नहीं करना है, परसेंटाइल पर आपको देखना है। देखिए परसेंटाइल क्या होती है, जैसे मान के चलिए हंड्रेड परसेंट ने एग्ज़ाम दिया, किसी के सेवेंटी आ रहे हैं, किसी के एट्टी मार्क्स आ रहे हैं, किसी के नाइन्टी आ रहे हैं, तो उससे परसेंटाइल बनती है कि एट्टी, जैसे एट्टी के कितने परसेंट पर पर्सन ने किया होगा उससे परसेंटाइल बन जाएगी आपकी। आगे है टेक ऑनलाइन टेस्ट आपको देने हैं, सेल्फ एनालाइज तो करना ही है ऑनलाइन टेस्ट को भी, रैंकिंग भी आपको देखनी है और देखिए एनालाइज करना है क्वेश्चन क्यों रॉन्ग हो रहे हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए आप समझ गए होंगे। देखिए हर एक पर्सन का खुद का एक टाइम टेबल होता है, ठीक है। आप शुरुआत कर रहे हैं एग्ज़ाम देने की तो एक ये बेस्ट है जो मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई है, इससे आप चेंज भी कर सकते हैं, जो आपको बेहतर रह, लगता है उसी तरह से आप स्ट्रेटजी बना सकते हैं। देखिए हम एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बना रहे हैं, इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, उसमें आपको Himachal Pradesh state cooperative bank के व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। Thank you, have a nice day, God bless you all, bye bye.